Hello everybody, welcome to this video. तो गाइस आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है बिकॉज ऑफ गाइस इस वीडियो के अंदर आपको मैं पांच गोल्डन स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ गाइस, जिसका यूज़ करके आप ClickBank से वन थाउजेंड डॉलर डे हिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले गाइस मैं आज आपको सेल्स दिखा देता हूँ कि इस न्यू अकाउंट के अंदर मेरी कितनी सेल्स आई हैं। तो गाइस ये मेरा न्यू अकाउंट है बिकॉज ऑफ पिछले अकाउंट के अंदर जो मेरी कमीशन है वो ज़ीरो हो गई थी और हाईएस्ट सेल मैंने टू थाउजेंड डॉलर की जनरेट की है और आज की सेल है गाइस पाँच सौ डॉलर की और इस वीक के अंदर गाइस मैंने सेवन थाउजेंड डॉलर हिट किए हैं। तो गाइस आज आपको मैं कमाल की स्ट्रेटजी बताने वाला हूं जिसका यूज़ आप कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं एक बार इसको रिफ़्रेश कर देता हूं और फिर आपको मैं पांच गोल्डन स्ट्रेटजी बताऊंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि गाइस ब्रांड बिल्डिंग में ये एक दिक्कत बहुत आती है कि कमीशन हमारी ज़ीरो हो जाती है। तो पिछले अकाउंट के अंदर मेरी ज़ीरो हो चुकी है, इसलिए मैंने दूसरे अकाउंट से प्रोडक्ट्स को प्रमोट किया है। फिर भी उसकी कुछ स्ट्रेटजी है, पहले मैं रीलोड कर लेता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि आपने कैसे ब्रांड बिल्डिंग से ClickBank के प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना है with the help of Google ad. तो गाइज़ जैसे ही आपकी कमीशन ज़ीरो हो जाए तो आप न्यू ClickBank का जो निकनेम बना सकते हैं और वहाँ से उस ऑफ़र को प्रमोट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर गाइज़ हम हंड्रेड परसेंट आप ज़ीरो कमीशन से बच नहीं सकते, बट जैसे ही कमीशन ज़ीरो हो जाए उससे पहले पहले आप अच्छा आर ओ आई बना सकते हैं। तो वो आपने कैसे करना है, कैसे आपने कैंपेन बनाना है, वो सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और सबसे ख़ास बात कि आपने ज़ीरो कमीशन से कैसे बचना है कि आप अच्छा आर ओ आई बना सकें, ठीक है। तो सबसे पहले आ, हम चलते हैं मार्केट प्लेस में और वहाँ पर आपको मैं कुछ ऑफ़र्स दिखाता हूँ और उनमें एक आपको टेक्निक बताता हूँ कि आपने ज़ीरो कमीशन से कैसे बचना है। तो पांच आपको पावरफुल स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो गाइज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले टॉप ऑफ़र के अंदर चलते हैं। तो यहाँ पर गाइज़ आपको काफ़ी सारे ऑफर्स मिलेंगे, जैसे कि प्योरा वाइब अभी अच्छे चल रहा है, तो ग्रेविटी के अकॉर्डिंग आपने यहाँ पर सिलेक्शन कर लेनी है। प्योरा वाइब है, लीव प्योर है। तो पांच गोल्डन स्ट्रेटजी गाइस ये काफ़ी अच्छे से काम करती हैं। मैंने पहले इसको अपने चैनल के अंदर शेयर नहीं किया है। तो पहली जो स्ट्रेटजी होने वाली है वो ये है कि आप ज़ीरो कमीशन से कैसे बच सकते हैं 98%, क्योंकि 2% चांसेस फिर भी होते हैं कि आपकी ज़ीरो हो जाएगी, जो कि मेरे पिछले अकाउंट के अंदर हो चुकी है, बट फिर भी मैंने काफ़ी अच्छा आर ओ आई बनाया है। दूसरा, विनिंग कीवर्ड्स आपने कैसे फाइंड करनी है, तो आपके साथ एक न्यू टूल मैं शेयर करने वाला हूँ। तीसरा है गाइज टारगेटिंग ऑडियंस, कि आपने कहाँ पर अपनी एड रन करनी है, कौन सी सिटी के अंदर करनी है, तो ये डिटेल मैं फ्री में आपको बताने वाला हूँ। और फोर्थ जो सीक्रेट है हमारा इमेजेस, कि आपने लैंडिंग पेज के अंदर यूनिक इमेजेस कहाँ से लेनी है, कैसे आपने कस्टम इमेजेस बनानी है, जिसमें गाइज आपके सेल्स आने के चांसेस और भी इंक्रीज़ हो जाएंगे। पांचवा जो स्ट्रेटजी है वो है कि आपने फेक आईपी एड्रेसेस कैसे ले सकते हैं और उनको आप यूज़ कर सकते हैं अपने कैंपेन के अंदर।
तो जब भी आप कैंपेन बनाएं उन सिटीज़ को और उन फेक आईपी एड्रेसेस को आप एक्सक्लूड कर सकते हैं और इसमें गाइज़ आपके फेक क्लिक आने के चांसेस और भी कम हो जाते हैं और आपका आरओआई इंक्रीज़ हो जाएगा। तो सबसे पहले गाइज़ जिस भी ऑफ़र को आप प्रमोट करना चाहते हैं आपने सेलेक्ट कर लेना है और उसके अंदर ज़ीरो कमीशन से बचने का एक छोटा सा तरीका है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये वन हंड्रेड परसेंट काम करता है, लेकिन काफ़ी हद तक ये काम करता है और मैंने इसका यूज़ किया है और काफ़ी अच्छा आर ओ आई बना सकते हैं इससे पहले कि आपकी कमीशन ज़ीरो हो। तो जिस भी ऑफ़र को आप प्रमोट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर कॉर्टेक्सी है, आइकेरिया जूस है, चाहे तो आप इसके साथ भी जा सकते हैं। जैसे कि रेड बूस्ट है, रेड बूस्ट में गाइस बहुत अच्छी सेल आती है, लेकिन इसमें दिक्कत ये है कि ये कमीशन ज़ीरो हो जाती है। बट ज़ीरो होने से पहले आप पाँच सौ डॉलर या फिर वन थाउजेंड डॉलर निकाल सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, आपने ऑफ़र को सिलेक्ट करना है, उसके मेन पेज के अंदर जाना है, अफिलिएट पेज नहीं, जो उसका सेल्स पेज है, जो उसका वी एस एल पेज है, वी एस एल पेज हो या फिर टी एस एल पेज हो, जो भी पेज हो उसको ओपन करना है और उसका जो कस्टम डोमेन है उस डोमेन को आपने कॉपी करना है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो जो डोमेन का नेम है वो आपने कॉपी करना है और उसको आपने नोटपैड के अंदर सेव कर लेना है। तो मैं पहले सेव करके आपको लाइव दिखाता हूँ कि आपने कैसे कमीशन ज़ीरो से बच सकते हैं 98%, क्योंकि 2% फिर भी चांसेस होते हैं, क्योंकि मेरा पिछले अकाउंट के अंदर हुआ है, बट फिर भी मैंने काफ़ी अच्छा आर ओ आई बनाया है। तो गाइज़ ये दो वेबसाइट हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पहली है I P location dot I O और दूसरी है डी एन एस चेकर। तो गाइज़ ये दो साइट्स हैं जो हम यूज़ करने वाले हैं। तो डी एन एस के अंदर आना है और आपने डोमेन का नेम यहाँ पर पेस्ट करना है और फिर आपने फाइंड I P के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो गाइज़ ये साइट क्या करेगी, ये आपके उस डोमेन को चेक करेगी कि इसका आईपी एड्रेसेस क्या है। तो गाइज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर तीन आईपी एड्रेसेस आ चुके हैं। तो आपने क्या करना है, इसको कॉपी करना है। तो मैं पूरे को कॉपी कर देता हूँ और उसके बाद इसको नोटपैड के अंदर आपने सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपने क्या करना है गाइज़, इसको फ़िल्टर करना है। जो आपको अननेसेसरी चीज़ें हैं जो आपको नहीं चाहिए वो आपने रिमूव कर देनी है। पहले मैं इसका साइज़ एक बार एडजस्ट कर लेता हूँ नोटपैड का, तो थोड़ा सा डाउन कर देता हूँ 22। ओके, तो गाइज़ अब मैं क्या करूँगा, जो हमारे पास आईपी एड्रेसेस आए हैं ना, तो मैं उसको रख लूँगा, बाकी की चीज़ें मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपने सिर्फ आईपी एड्रेसेस रखने हैं, जैसे कि 104 वाला है और उसके नीचे भी 104 वाला है, तो ये दोनों रख लेने हैं आपने। थोड़ा सा डिफरेंस इसमें बस, और इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ। तो हमारे पास गाइज़ तीन डिफरेंट आईपी एड्रेसेस हैं इस वेबसाइट के लिए। तो अब हमें गाइज़ इसकी लोकेशन फाइंड करनी है कि ये जो वेबसाइट है या इसका वेंडर है वो कहाँ से है, ठीक है। तो करना क्या है, तो आपने यहाँ से डिटेल जो भी आपको मिलेगी आईपी एड्रेसेस की, आपने उसको फ़िल्टर करना है, नोटपैड के अंदर सेव करना है और उसके बाद आपने क्या करना है, और इनमें से किसी भी एक आईपी एड्रेस को आपने कॉपी करना है और फिर इस वेबसाइट के अंदर जाना है जिसका नाम है I P location dot I O.
और यहाँ पर जाने के बाद आपने उस आईपी एड्रेस को गाइस पेस्ट करना है और फिर आपने आईपी लुकअप बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। इससे गाइस होगा, होगा क्या कि ये जो वेबसाइट है ना वो इस आईपी एड्रेस एड्रेस को सर्च करेगी और फाइंड करेगी कि इसकी लोकेशन कहाँ है। जैसे कि यहाँ पर गाइस डिटेल आ गई है, कंट्री है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और स्टेट है कैलिफोर्निया और इसकी जो सिटी है वो है सैन फ्रांसिस्को। तो गाइज़ इस तरीके से आप डिटेल फाइंड कर सकते हैं। तो जो भी आपको डिटेल मिले, चाहे वो सिटी की हो, चाहे वो स्टेट की हो, चाहे वो कंट्री की हो, तो वो आपने फाइंड कर लेनी है और उसको पेस्ट कर देना है। तो ऐसे ही आपने जो हमारे पास दूसरा आईपी एड्रेस है उसको भी कॉपी करना है और वापस जाना है उसी पेज के अंदर। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर भी इसको एक बार पेस्ट कर लेते हैं और इसकी लोकेशन भी देखते हैं कि सेम ही लोकेशन है या फिर डिफरेंट है। तो देख लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर बिल्कुल सेम लोकेशन है, United States of America, California और सिटी है सैन फ्रांसिस्को। तो जब भी गाइस आपने गूगल एड कैंपेन बनाना है तो उस कैंपेन के अंदर जब आप टारगेट करेंगे यूनाइटेड स्टेट्स को, तो वहाँ पर इस सिटी को और इस स्टेट को आपने एक्सक्लूड कर देना है। अपने कैंपेन में से क्या करना है, एक्सक्लूड। तो जैसे ही गाइस एक्सक्लूड करेंगे तब यहाँ पर 98% चांसेस हो जाते हैं कि आप ज़ीरो कमीशन से बच सकते हैं। तब तक गाइस आप ClickBank से 500 डॉलर या फिर 1000 डॉलर से ले लेंगे। अगर उसके बाद ज़ीरो हो जाती है फिर भी आपके पास काफ़ी अच्छा आरओआई बच जाएगा, ठीक है। तो ये एक स्ट्रेटजी है जो आप यूज़ कर सकते हैं, जो उन लोगों के लिए गाइस जिनके पास बजट कम है, जो 100 डॉलर या फिर 200 डॉलर 500 डॉलर हिट करना चाहते हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा इसमें बेनिफिट होता है। तो दूसरी जो स्ट्रेटजी है गाइज वो है कीवर्ड्स की। तो कीवर्ड्स आप कैसे फाइंड कर सकते हैं गाइज? जो हमारा पहला पुराना मेथड था वो है कीवर्ड प्लानर, डेफिनेटली वो अच्छा है, लेकिन एक गाइज एक और तरीका भी है जो मैं यूज़ करता हूँ और इस चैनल के अंदर मैंने पहले कभी भी उसको शेयर नहीं किया था, तो वो मैं लाइव आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइज़ आपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट करना है जिसको भी आप प्रमोट करना चाहते हैं, जैसे कि जावा बर्न है, प्रोडेंटिम है, रेड बूस्ट है, तो कोई भी जो प्रोडक्ट्स है आप उसको प्रमोट करना चाहते हैं तो उसके लिए कीवर्ड्स आप कैसे फाइंड करेंगे। तो एक न्यू टूल है जो मैं यूज़ करता हूँ, तो मैं आपके सामने यहाँ पर पहले अपने प्रोडक्ट्स का नाम यहाँ पर लिख देता हूँ। तो जो भी प्रोडक्ट्स आप प्रमोट करना चाहते हैं, जैसे कि प्रोडेंटिम है, तो उसका जो मेन आप कह सकते हैं कीवर्ड्स है या फिर उस प्रोडक्ट का जो नेम है वो आपने लिख देना है। और एक साइट है गाइस ये पेड प्लान है इसका, बट ये फ्री में भी आता है, इसका नाम है A H R F keyword planner. तो गाइज़ आपने इसको ओपन करना है, आप इस साइट का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, A H R F dot keyword ऐसा ये टूल है। इसके अंदर आपने आना है और यहाँ पर अपने नेम आपने पुट कर देना जो भी आपके प्रोडक्ट्स का नेम है। तो उसके बाद फाइंड कीवर्ड के ऊपर क्लिक करना है और ये गाइज़ बहुत एक्यूरेट तरीके से आपको कीवर्ड्स देता है और बहुत ही विनिंग कीवर्ड्स आपको डायरेक्टली यहाँ पर मिल जाते हैं।
जैसे कि यहाँ पर गाइस प्रोडेंटीम है, प्रोडेंटीम रिव्यूज़ है, प्रोडेंटीम बाय है और साथ में गाइस ये दिखाता है रियल टाइम विजिटर कि कितने विजिटर इस एक पर्टिकुलर कीवर्ड्स के अंदर है। जैसे कि थर्टीन हावर्स गो फोर्टी टू थाउजेंड इसका जो सर्च वॉल्यूम है पर मंथ, ठीक है, सेवनटीन हावर्स सिक्सटीन के। तो आप एकदम चेक कर सकते हैं कि इसका जो सर्च वॉल्यूम कितना आ रहा है या फिर कितना नहीं आ रहा है, क्योंकि गूगल कीवर्ड प्लानर में बहुत सारे कीवर्ड्स हमें मिल जाते हैं और वहाँ पर डाटा इतना एक्यूरेट नहीं होता है। लेकिन गाइज़ यहाँ पर इस टूल का सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट में यहाँ पर मिलता है और कोई भी फालतू के कीवर्ड आपको देखने को यहाँ पर नहीं मिलेंगे। और जो यहाँ पर गाइज़ सर्च वॉल्यूम है वो पर मंथ के हिसाब से दिखाता है। जैसे कि यहाँ पर लिखा है थर्टी मिनट्स गो या फिर सेवनटीन हावर्स गो। इसका मतलब ये है गाइस कि थर्टी मिनट्स पहले इस टूल ने चेक किया है कि पर मंथ इस कीवर्ड के ऊपर कितने सर्चेज हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये है। तो यहाँ पर गाइज़ आपको बहुत सारे कीवर्ड्स मिल जाएंगे। तो जो भी कीवर्ड्स आपको अच्छा लगे वन बाई वन आपने सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपने पेस्ट कर देना है। और कोई भी नेगेटिव कीवर्ड्स गाइज़ आपने टारगेट मत करो क्योंकि उसमें सेल नहीं आएगी। जैसे कि वॉलमार्ट है, कंप्लेन है, स्कैम है, अमेज़ोन है, तो ऐसे कीवर्ड्स को टारगेट मत करना, इसको आप नेगेटिव कीवर्ड्स के अंदर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि 1.4 के यहाँ पर गाइस सर्च वॉल्यूम है प्रूडेंटीम ऑफिशियली वेबसाइट का, और नीचे भी आप चेक कर सकते हैं काफ़ी सारे सर्चेज ये दिखा रहा है कि किस कीवर्ड के ऊपर कितने सर्चेज हैं। तो गाइस इस टूल को मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ और काफ़ी अच्छा इससे मुझे आरओआई मिल रहा है। जैसे कि प्रोडेंटीम फॉर सेल, इस कीवर्ड्स के 300 से ज़्यादा सर्चेज हैं, 300 आप मान मान कर चल सकते हैं क्योंकि थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है, बट फिर भी इसका जो आ, जो आप डाटा दिखा देखते हैं ना वो काफ़ी अच्छा एक्यूरेट होता है। तो चलिए गाइस किसी और ऑफ़र के अंदर भी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ, क्योंकि कुछ ClickBank में जो न्यू ऑफ़र आते हैं ना तो गाइज़ उसका डाटा ये शेयर नहीं करता। तो जो न्यू ऑफ़र होंगे उसका डाटा इसके पास नहीं है, बट जो पुराने ऑफ़र हैं उसका जो डाटा बहुत अच्छे से दिखाता है। जैसे कि जावा बर्न जो है वो काफ़ी ओल्ड ऑफ़र है, इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं कि इसका डाटा यहाँ पर कैसा शो हो रहा है, क्योंकि गूगल में अभी भी शो हो रहा है। तो यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं गाइस जावा बर्न का टेन के यहाँ पर सर्च वॉल्यूम तीन हावर्स गो अभी भी ये दिखा रहा है, अबाउट थ्री हावर्स गो। काफ़ी अच्छा सर्च वॉल्यूम अभी भी जावा बर्न का है क्योंकि ये अभी भी ट्रेंडिंग में चल रहा है ये ऑफ़र। तो आप यहाँ से गाइस काफ़ी अच्छे जो है वो कीवर्ड्स फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि जावा बर्न वेट लॉस, इसे सर्च थोड़ी सी कम है लेकिन फिर भी सेल्स आने के चांसेस काफ़ी होते हैं इसमें। और where to buy Java burn, इसके सर्च वॉल्यूम फोर्टीज़ हैं, काफ़ी कम है लेकिन फिर भी हैं, तो आप इसको भी टारगेट कर सकते हैं। और नेगेटिव कीवर्ड्स को गाइज़ आप कोशिश करो कि आप उसको एक्सक्लूड ही रखो। तीसरे गाइज़ टारगेटिंग ऑडियंस कि गाइज़ आपने ऐड रन कहाँ पर करनी है। तो गाइज़ ये बहुत ही बड़ा एक सीक्रेट है जो आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ कि जब भी आप कैंपेन बनाते हैं तो आपने गाइज़ पूरे के पूरे यूएसए को टारगेट नहीं करना है, आपने सिर्फ सिटी और स्टेट को ही टारगेट करना है जहाँ पर उस प्रोडक्ट की सर्चेज हो रही हैं। तो आप कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो एक फ्री टूल आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। हो सकता है आपको पता हो, बट जैसा मैं यूज़ कर सकता हूँ, जा मैंने किया है, शायद आप वैसा यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है।
तो इस टूल का क्या नाम है मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले गाइज़ आपने ClickBank में से अपने ऑफ़र को सिलेक्ट कर लेना है, जिस ऑफ़र को भी आप प्रमोट करना चाहते हैं, और फिर आपने सर्च करना है गूगल ट्रेंड। गाइज़ मुझे पता है कि आपने इसका नेम ज़रूर सुना होगा, लेकिन आपने यूज़ नहीं किया इसका, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जो स्ट्रेटजी मैं यूज़ करता हूँ वो आपके साथ शेयर करता हूँ। और यहाँ पर गाइज़ सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने अपनी लोकेशन को चेंज करना है। सबसे पहले यहाँ पर इंडिया है तो इंडिया को मैं यहाँ पर चेंज करूँगा और इसकी जगह रख दूँगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो आपने यहाँ पर लोकेशन को एक बार सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जिस ऑफ़र को भी आप प्रमोट करना चाहते हैं उस ऑफ़र का नेम आपने यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि मैं लिख देता हूँ प्रूडेंटिम। तो मान लीजिए मुझे प्रूडेंटिम को चेक करना है कि इस कीवर्ड को कहाँ कहाँ से सर्चिस मिल रहे हैं, ठीक है। तो हमें उसी स्टेट को या फिर उसी सिटी को टारगेट करना है। तो एक बार चेक कर लेते हैं गूगल ट्रेंड्स के अंदर, और इसमें डाटा आप चेक कर सकते हैं पास्ट डे का, या फिर पास्ट सेवन डेज़ का, या फिर नाइन्टी डेज़ का, या फिर थर्टी डेज़ का। तो सबसे पहले हम टाइम सेलेक्ट कर लेते हैं, प्रूडेंटिम है, यूनाइटेड स्टेट्स है, और टाइम जोन हम सेलेक्ट करेंगे पास्ट थर्टी डेज़। तो थर्टी डेज़ के अंदर हम चेक करते हैं कि इस कीवर्ड को कहाँ से लोग सर्च कर रहे हैं। तो नीचे एक बार चेक कर लेते हैं। तो जब भी आपने कैंपेन बनाना है गाइस, यहाँ पर जो आपको ऑप्शन मिलेगी, जैसे कि जिस स्टेट है नॉर्थ डकोटा, रोंडा आइसलैंड, नीचे भी न्यू मैक्सिको, तो काफ़ी सारी स्टेट्स यहाँ पर आ रही हैं। तो इन स्टेट से काफ़ी अच्छे सर्चेज हुए हैं। और ये डाटा गाइस हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता है, बट फिर भी गाइस हमें काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन मिल जाता है कि हमें किस किस सिटी को टारगेट करना है। तो जितनी भी स्टेट यहाँ पर मिले, एटलीस्ट आपने गाइस twenty to twenty five state आपको ने यहाँ से कॉपी करनी है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले पाँच स्टेट को कॉपी कर लेता हूँ और उसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो आपने जो फालतू की चीज़ें उसको रिमूव कर देना है, जैसे कि वन हंड्रेड है, टू है, थ्री है, तो जो नंबर्स है वो आपने रिमूव कर देने हैं। सिर्फ आपने स्टेट के नेम को यहाँ पर कॉपी कर लेना है। तो ऐसे गाइज आपने कम से कम twenty to twenty five state को आपने टारगेट करना है। और, और करने के लिए नीचे एक एरो का निशान मिल जाएगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आपको बाकी की लिस्ट भी मिल जाएगी। जैसे सिक्स टू टेन है तो मैं इसको भी कॉपी कर देता हूँ और फिर यहाँ पर इसको भी पेस्ट कर देता हूँ। तो आपने गाइस कम से कम ट्वेंटी फाइव स्टेट आपने सेलेक्ट करनी है। तो जो फालतू की चीज़ें मैं उसको रिमूव कर देता हूँ। तो लाइव आपके साथ गाइज़ मैं ये डाटा शेयर कर रहा हूँ कि आपने कैसे सिटी और स्टेट को आपने फाइंड करना है। तो यहाँ पर मेरे पास काफ़ी लिस्ट आ गई है, तो मैं थोड़ी सी और यहाँ पर फाइंड कर लेता हूँ, जैसे कि इलेवन टू फिफ्टीन, तो पाँच हम और ले लेते हैं।
और इसको भी मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो गाइज़ ये स्ट्रेटजी हर प्रोडक्ट्स के लिए काम करती है, चाहे आप जाबो को प्रमोट करो, चाहे आप कोई भी न्यू ClickBank का ऑफर उसको प्रमोट करो। अगर यहाँ पर उसका डाटा शो हो रहा है तो आप उस सिटी को, उस स्टेट को आप टारगेट कर सकते हैं। इसमें गाइज़ बेनिफिट ये होता है कि अगर आप पूरे यूएसए को टारगेट करेंगे तो वहाँ पर गाइज़ फेक क्लिक बहुत आते हैं, बट अगर आप किसी स्पेसिफिक सिटी या स्टेट को टारगेट करेंगे तो एक तो आपके फेक क्लिक कम आए कम आएंगे और दूसरा आपकी सेल आने के चांसेस गाइज़ काफ़ी इंक्रीज़ हो जाते हैं। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, अगर आपका बजट थोड़ा अच्छा है तो आप 30 टू 35 स्टेट जा सकते हैं, अगर थोड़ा कम है तो आप 15 से 20 स्टेट को आप टारगेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मिनिमम 25 स्टेट लेता हूँ, क्योंकि अगर हम ज़्यादा कम स्टेट रखेंगे तो उसमें क्या होता है कि इंप्रेशन और क्लिक्स हमें कम आते हैं। अगर इंप्रेशन और क्लिक कम आए तो आपने स्टेट थोड़ी सी और इंक्रीज़ करनी है, क्योंकि यूएसए के अंदर 50 स्टेट हैं गाइस, 50 स्टेट हैं। अगर आप पूरे यूएसए को टारगेट करेंगे तो आपका कैंपेन कहीं से भी क्लिक आ जाएंगे, लेकिन अगर आप किसी स्टेट को टारगेट करेंगे तो उसमें जो आपके सेल आने के चांसेस और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाते हैं। तो गाइस ये मेरा तरीका है, बट अगर आपके पास और कोई अच्छा मेथड है तो वो आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये हो गए तीन चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की हैं कि आपने कैसे कैंपेन के अंदर अपनी परफॉर्मेंस को और अपनी सेल को इंक्रीज़ करना है। तो यहाँ पर गाइज़ अगर आप किसी और ऑफ़र को चेक करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एक और भी एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर गाइज़ काफ़ी डाटा अच्छा शो करता है, तो मैं इसको रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ जावा बर्न। तो ज़रूरी नहीं है गाइज़ कि आपने जावा बर्न को ही प्रमोट करना है, कोई भी ऑफ़र है, चाहे फ्लो फोर्स मैक्स है, चाहे कोई न्यू ऑफ़र है, एल्पिलिन है या फिर प्रोस्टाडाइन है, तो कोई भी ऑफ़र हो तो आप उसकी एक बार चेक कर लो कि कौन कौन सी लोकेशन से उसकी सर्चेज आ रही हैं। और मैं फिर कह रहा हूँ गाइस इसका डाटा इतना भी एक्यूरेट नहीं होता, बट फिर भी आप काफ़ी अच्छी आपको एक पास लिस्ट आ जाएगी आपके पास स्टेट की कि कौन कौन सी स्टेट से आपको सर्चेस मिलती हैं या मिल सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक बार हम चेक कर लेते हैं फ्लो फोर्स मैक्स का, क्योंकि ये डाट क्योंकि ये न्यू ऑफ़र है तो इसके पास इतना डाटा अभी इस ऑफ़र का नहीं होगा, बट फिर भी जो डाटा यहाँ पर शो हो रहा है चार स्टेट्स का शो हो रहा है, तो आप चार के साथ बाकी की स्टेट को भी टारगेट कर सकते हैं जो किसी और ऑफ़र की स्टेट आपके पास लिस्ट होगी। तो मैंने देखा है कि इसमें सेल्स काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती हैं जब हम किसी एक्यूरेट या फिर किसी स्पेसिफिक स्टेट को जब हम टारगेट करते हैं। तो जो भी गाइज़ आपको यहाँ पर लिस्ट मिले आपने इसको कॉपी करके सेव कर लेना है और एटलीस्ट जो यहाँ पर डाटा मिले आप उसको ज़रूर टारगेट कीजिए। अगर आपको इंप्रेशन क्लिक कम मिले फिर आप स्टेट को इंक्रीज़ कर सकते हैं, जैसे पहले आप 10 को टारगेट कीजिए, फिर आप 15, 20, 25 को टारगेट कर सकते हैं। तो ये तीसरी स्ट्रेटजी मैंने आपके साथ शेयर की है। चौथी गाइज़ है वो है इमेजेस सीक्रेट। वो मैं आपको बताऊंगा कि आपने इमेजेस पर्सनली कैसे क्रिएट करनी है अपने लैंडिंग पेज के लिए।
तो बट उससे पहले गाइज़ आपको मैं फेक आईपी एड्रेसेस के बारे में बता देता हूँ कि फेक आपको बहुत सारे बॉट से क्लिक मिलते हैं। तो उन क्लिक से बचने का एक तरीका है कि ये पूरी की पूरी लिस्ट है जो मैं अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैंने शेयर कर दी है। तो आपने क्या करना है, इस पूरी की पूरी लिस्ट को अपने कैंपेन में से एक्सक्लूड कर देना है। इससे आपकी गाइस सेल आने के चांसेस और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाते हैं। मेरे पास काफ़ी सारी ये लिस्ट पड़ी है जो फेक आईपी एड्रेसेस होते हैं, प्रॉक्सी से जो लोग क्लिक करते हैं। तो अगर आप ट्रेनिंग में एनरोल नहीं है तो इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उसके ऊपर क्लिक करके ब्लैक हैट मेंटरशिप ट्रेनिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अंदर मैंने ये ऑलरेडी शेयर कर दी है, तो जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो गाइज़ जो पांचवा हमारे पास मेथड है वो है इमेजेस का। तो उसके लिए क्या करना है गाइज़, आपने सबसे पहले बिंग में जाना है, बिंग डॉट कॉम। तो यहाँ पर गाइज़ हम कोई भी इमेजेस को कॉपी नहीं करेंगे। मैं आपको एक कमाल की स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ जो मैंने कभी भी इस चैनल के अंदर शेयर नहीं की है। तो सबसे पहले गाइज़ जो भी आप ऑफ़र को प्रमोट करते हैं, हमें उसके लिए थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि हम कौन सा लैंडिंग पेज बनाएंगे, चाहे वो जावा बर्न का हो, चाहे वो प्रोडेंटिम का हो। तो आपने बिंग में जाना है और यहाँ से अपने कीवर्ड्स को सर्च करके दो तीन लैंडिंग पेज को आपने ओपन कर लेना है। जैसे कि जी पेज ओपन कर लिया, तो जब आप अपना लैंडिंग पेज बनाएंगे ना तो ये आप यहाँ से आइडिया ले सकते हैं कि आपका लैंडिंग पेज में कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन आप ऐड कर सकते हैं। अब मान लीजिए गाइज़ आपने इंग्रेडिएंट की लिस्ट भी ऐड की है। अब आपके पास दिक्कत आती है इमेजेस की, क्योंकि गाइज़ अगर आप डायरेक्टली किसी की इमेज को कॉपी करते हैं तो वहाँ से आपके पास कॉपीराइट इशू आ सकता है। प्रोडक्ट का जो इमेज होता है उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, प्रोडक्ट्स की इमेज आप ले सकते हैं, बट दिक्कत आती है जो पर्सनल इमेजेस होती हैं, तो वो आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। और मैं आपको एक मेथड बताने वाला हूँ। ये मेथड का इस फेसबुक ऐड में भी आप यूज़ कर सकते हैं, इंस्टाग्राम ऐड में यूज़ कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब कहीं पर भी आप यूज़ कर सकते हैं। और ये इमेजेस आप अपनी लैंडिंग पेज के अंदर यूज़ कर सकते हैं, कहीं पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसका यूज़ कहीं कई बार मैंने इसका किया है। और इसके अंदर आपको कोई भी कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद की इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप जावा बर्न का एक लैंडिंग पेज बना रहे हैं या फिर प्रोडेंटिम का बना रहे हैं और उसके अंदर आपने मेंशन किया है इंग्रेडिएंट्स को। अब मान लीजिए गाइस इंग्रेडिएंट्स है जैसे कि एल थियानाइन है, कोई भी कुछ भी नेम है, ग्रीन टी का नाम है, ग्रीन कॉफ़ी है, कुछ भी कोई वेट लॉस की इमेजेस है। तो गाइज़ अगर आप डायरेक्टली गूगल से कॉपी करती हैं ना तो उसमें कॉपीराइट का इशू आने के चांसेस बहुत इंक्रीज़ रहते हैं, तो उसके हम उसके अंदर हम रिस्क नहीं ले सकते। तो मान लीजिए गाइज़ अगर आप इंग्रेडिएंट लिस्ट शो करना चाहते हैं अपने लैंडिंग पेज के अंदर, तो उसका जो सबसे बेस्ट मेथड है वो है गाइज़ बिंग का ए आई जनरेटर। मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ। तो आपने क्या करना है, माइक्रोसॉफ्ट का आपने सबसे पहले अकाउंट क्रिएट कर लेना है और इसके अंदर सर्च करना है आपने बिंग ए आई इमेज जनरेटर। तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मेरे पास इसका ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है, इसके लिए ये डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगा। बट ये सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर मांगेगा और फिर आपका ये अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। फ्री, बिल्कुल फ्री अकाउंट है। इसका बेनिफिट ये है गाइज़ कि आप कोई भी लाइन को टाइप करेंगे ना तो ये उसकी इमेज को क्रिएट कर देता है। मान लीजिए गाइज़ आप ग्रीन टी या फिर ग्रीन कॉफ़ी इस तरीके की कोई इमेज बनाना चाहते हैं, किसी प्रोडक्ट के नाम के ऊपर अगर आप इमेज क्रिएट करना चाहते हैं तो ये इमेज को क्रिएट कर देता है।
बट आपने बस इसका अकाउंट क्रिएट करना है। मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इसका यूज़ कैसे करता हूँ। मान लीजिए गाइस कोई इंग्रेडिएंट लिस्ट है, मुझे उसका फ़ोटोज़ चाहिए उसके लिए, तो सबसे पहले मैं उसका नेम यहाँ पर पेस्ट कर दूँ पेस्ट कर देता हूँ, जैसे कि ग्रीन टी लीव्स, मान लीजिए ये कोई इंग्रेडिएंट लिस्ट है। तो क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर थोड़ी देर हम इंतज़ार करेंगे, चार से पाँच सेकंड यहाँ पर लग जाते हैं। उसके बाद हमारी जो इमेज है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। मैंने काफ़ी सारी इमेजेस यहाँ से क्रिएट की है अपने लैंडिंग पेज के लिए। तो जैसे गाइस मैंने ग्रीन टी सर्च किया तो यहाँ पर ग्रीन लीव्स का एक चार फ़ोटोज़ आ गई हैं। तो इसमें से कोई भी फ़ोटोज़ को आप सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं और इसको आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं अपने लैंडिंग पेज के अंदर। और ये तो सिर्फ गाइस मैंने एक एग्जांपल दी है, इसके अलावा आप कोई भी कीवर्ड टारगेट करेंगे तो वो आपको इमेज क्रिएट करके दे देता है, तो आपको कोई भी कॉपीराइट का इशू यहाँ पर नहीं रहता है। तो मान लीजिए ग्रीन कॉफ़ी है तो आप इसको भी बना सकते हैं, तो इसको भी मैं एक बार बनाकर दिखा देता हूँ। तो गाइज़ अगर आप ब्लैक हैट मेंटरशिप ट्रेनिंग में एनरोल करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और जो आईपी एड्रेसेस की डिटेल है वो भी मैंने ट्रेनिंग के अंदर शेयर कर दिया है, तो आप जाकर चेक कर सकते हैं। बट गाइज़ यहाँ पर एक दिक्कत है इस माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट में जो बिंग का एआई जनरेटर है, इसमें कुछ ऐसे कीवर्ड होते हैं जिनको आप सर्चेज नहीं कर सकते, जैसे कि वेपन्स है, पिल्स है या फिर कोई मेडिसिन है। तो कुछ कीवर्ड्स होते हैं जिनमें फ़ोटोज़ ये इमेज क्रिएट नहीं करता, बट नॉर्मली जो जनरल कीवर्ड होते हैं उनमें जो बहुत अच्छी इमेजेस क्रिएट कर देता है। और आप चाहे तो इसके लिए इंस्टाग्राम में यूज़ कर सकते हैं। इंस्टाग्राम के अंदर अगर आपका कोई थीम पेज है उसके अंदर भी आप इस टूल को यूज़ कर सकते हैं। तो कोई भी किसी भी तरीके की इमेजेस अगर आप बनाना चाहते हैं एआई से तो ये टूल सबसे बेस्ट है। मैं आपको एक बार फिर से बनाकर दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर पेस्ट किया है ग्रीन कॉफ़ी ब्यूटीफुल इमेजेस, तो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये काफ़ी सारी इमेजेस दे देता है। आप देखिए गाइज़, अगर आप किसी कॉफ़ी को प्रमोट कर रहे हैं या फिर ग्रीन टी को प्रमोट कर रहे हैं तो यहाँ से जो इमेजेस आपको मिलेगी तो वो आप अपने लैंडिंग पेज के अंदर यूज़ कर सकते हैं और इसमें कॉपीराइट का कोई भी इशू नहीं रहता, जो मैंने देखा है। बट अगर फ्यूचर में कोई आ जाए तो मैं कह नहीं सकता, बट ये बिंग की एआई से जनरेटेड इमेजेस होती हैं तो चांसेस काफ़ी कम होते हैं। तो मान लीजिए गाइज़ अगर आप कोई वेट लॉस की इमेजेस बनाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से बना सकते हैं। बट मैंने देखा कि वेट लॉस की ये इतनी अच्छे से इमेजेस नहीं बनाता है, बट एक बार चेक कर लेते हैं कि ये कैसी इमेज क्रिएट करता है। तो आपने क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है या फिर वुमेन के रिलेटेड, वेट लॉस के रिलेटेड एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि मैंने ज़्यादातर तो इंग्रेडिएंट लिस्ट की इमेजेस बनाई है अपने इंस्टाग्राम पेज के लिए भी मैंने कुछ इमेजेस बनाई थी और बहुत अच्छी जो इमेजेस बनाता है, तो एक बार आप इसे ट्राई कर सकते हैं। ओके, और सबसे ज़्यादा बेनिफिट उन लोगों को होने वाला है जो लोग फेसबुक ऐड चलाते हैं, जिनको क्रिएटिव बनाने हैं, चाहे वो स्पिरिचुअल ऑफ़र के लिए है, चाहे वो वेट लॉस के लिए हो, चाहे वो किसी भी तरीके के अगर आप कोई क्रिएटिव बनाना चाहते हैं तो बिंग का जो ये एआई है जो काफ़ी अच्छे से काम करता है। बट आपने जो कीवर्ड्स है वो बहुत ही ध्यान से यहाँ पर पुट करने हैं, क्योंकि कुछ कीवर्ड्स को जो डायरेक्टली उनकी इमेजेस क्रिएट नहीं करता है। तो मैं यानी यहाँ पर कुछ कीवर्ड्स डाले हैं, देखते हैं कि ये क्रिएट करता है। तो देखिए गाइस, इसने इमेज क्रिएट कर दी है। तो ऐसी इमेजेस को आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये कार्टून्स इमेजेस हैं और इसमें आपको जो कहते हैं कॉपीराइट है वो इतना इशू यहाँ पर नहीं आएगा। तो मान लीजिए यहाँ पर कोई और हम देख लेते हैं, जैसे कि विटामिन बी सिक्स है या फिर बी ट्वेल्व है। इसकी इमेज हम एक बार क्रिएट करके देख लेते हैं कि इसकी इमेज ये यहाँ पर कैसी शो करता है। तो सीधा चलते हैं बिंग के ए आई के अंदर और यहाँ पर सिंपली पेस्ट करते हैं और सीधा हम क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं। तो विटामिन बी सिक्स है, तो एक बार चेक कर लेते हैं कि ये इसकी इमेज कैसी क्रिएट करता है। सबसे जो बेटर जो इमेजेस मैंने देखी हैं कि अगर कोई भी नेचुरल चीज़ हो तो इसकी जो इमेज बहुत अच्छे से बनाता है। जैसे कि विटामिन बी सिक्स है, मुझे लगता है अगर हम इसको नेचुरल वे में सर्च करेंगे तो इसकी इमेजेस और ज़्यादा बेटर और हाई क्वालिटी आएगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था vitamin B six natural way. तो देखिए गाइस, ये कितनी ब्यूटीफुल इमेजेस इसने क्रिएट की है। चाहे तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के थीम के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, फेसबुक पेज के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप फेसबुक ऑर्गेनिक करते हैं या फिर इंस्टाग्राम ऑर्गेनिक करते हैं तो वहाँ पर गाइज़ ये काफ़ी अच्छा आपको इनका बेनिफिट होने वाला है। चाहे तो आप इसको कैनवा में यूज़ करके इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं और चाहे तो आप इसको सेल भी कर सकते हैं, बट मुझे उसका इतना पता नहीं है, आप एक बार चेक कर लेना। तो गाइज़ फेक आईपी एड्रेसेस की मैंने पहले ही बात कर दी है। तो गाइज़ ये पूरी की पूरी लिस्ट पड़ी है मेरे पास, क्योंकि मैंने काफ़ी कैंपेन चलाए हैं और जितने भी फेक आईपी एड्रेसेस जो बॉट क्लिक होते हैं, क्योंकि जब हम कैंपेन बनाते हैं तो बहुत सारे फेक हमें क्लिक मिलते हैं। तो जो फेक आईपी एड्रेसेस मेरे पास आते हैं तो मैं उनकी पूरी लिस्ट बना लेता हूँ और फिर उस लिस्ट को मैं हर कैंपेन के अंदर एक्सक्लूड कर देता हूँ कि भाई जो क्लिक मुझे यहाँ से मिला है, ये क्लिक मुझे दोबारा नहीं आना चाहिए। क्योंकि होता क्या है कि बहुत सारे प्रॉक्सीज होते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जहाँ से लोग आपकी ऐड को स्पाई करते हैं अमेरिका की लोकेशन का यूज़ करके। तो वो क्या होता है कि उससे हमारे पैसे का बहुत लॉस होता है। तो उससे बचने का एक ही तरीका है कि जितनी भी ये लिस्ट है ना, इसको अपने कैंपेन में से एक्सक्लूड कर दो। तो ये मैं अपलोड करनी भूल गया था अपनी ट्रेनिंग के अंदर, शेयर मैंने की थी, बट मैंने एक बार इसको अपडेट कर दिया है। आप एक बार चेक कर सकते हैं ब्लैक हैट मेंबरशिप ट्रेनिंग के अंदर जाकर। तो वहाँ पर जाकर आपको ये पूरी लिस्ट मिल जाएगी, आपने इसको डाउनलोड कर लेना है और जो भी कैंपेन आप बनाते हैं ना उसके अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बट इसमें एक दिक्कत रहती है कि अगर आप पूरी की पूरी लिस्ट को अपलोड करेंगे ना तो स्टार्टिंग में आपको इंप्रेशन और क्लिक बहुत ही कम मिलते हैं। तो इसलिए गाइज़ आपने स्टार्टिंग में पाँच से दस ही यूज़ करने हैं, उसके बाद धीरे धीरे आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्टली अगर आप पचास लिस्ट को अपलोड करेंगे ना तो फिर आपको क्लिक नहीं मिलेंगे। तो इस चीज़ का आपको ने थोड़ा सा ध्यान रखना है। So thank you guys for watching this wonderful video.